इस वीडियो से हम समझेंगे बीजीय व्यंजक क्या है और चरों के प्रयोग से बीजीय व्यंजक कैसे बनाए जाते हैं। यहाँ हमने एक तार लिया, इसे तीन बार समान अंतर पर मोड़कर एक वर्ग बनाया। वर्ग तो पूरा हुआ, लेकिन यह क्या, तीन सेंटीमीटर तार शेष रह गया। अगर बात करेंगे तीन इस संख्या की, तो इसका मान निश्चित है। ऐसी संख्या जिनका मान निश्चित होता है एक अचर यानी कि कांस्टेंट कहलाती है। लेकिन अगर हम बात करते हैं वर्ग की भुजा का, तो इसका माप हमें ज्ञात नहीं है, यह अज्ञात है। कोई संख्या जिसका मान अज्ञात हो या बदल सकता हो, एक चर यानी एक वेरिएबल कहलाता है। अगर हम वर्ग की भुजा को L से व्यक्त करें तो क्या आप तार की कुल लंबाई को चर L के रूप में प्राप्त कर पाएंगे? यहाँ वर्ग के एक भुजा की लंबाई है L, तो चार भुजाओं की लंबाई होगी चार गुना L यानी कि चार L। इस लंबाई में शेष तार की लंबाई को मिलाया जाए तो हमें प्राप्त होगी चर L के रूप में तार की कुल लंबाई। यहाँ हमें एक व्यंजक यानी कि एक्सप्रेशन प्राप्त हुआ। चूंकि इस व्यंजक में चर का प्रयोग हुआ है, इसलिए इसे चर वाला व्यंजक या बीजीय व्यंजक अर्थात Algebraic Expression कहा जाता है। व्यंजकों में संख्याओं और चरों से बने कुछ भाग होते हैं, जैसे चार एल और तीन, जो धन या ऋण चिन्ह से अलग किए होते हैं। इन्हें पद यानी टर्म्स कहा जाता है। अब इस व्यंजक को देखें, इसमें कोई चर नहीं प्रयोग हुआ है, बल्कि सभी निश्चित संख्याएं ही हैं। ऐसे व्यंजक सांख्यिक व्यंजक यानी नंबर एक्सप्रेशंस कहलाते हैं। चूँकि सांख्यिक व्यंजकों में निश्चित संख्याएं होती है, इसलिए इनका मान आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। लेकिन अगर बात करें चरों वाले व्यंजकों की, तो इनमें चरों का मान निश्चित नहीं होता और इस कारण इनका मान प्राप्त नहीं किया जा सकता। हाँ, यह बात जरूर है कि अगर चर का मान दिया जाए तो इनका भी मान प्राप्त किया जा सकता है। जैसे नापने पर अगर हम L का माप चार सेंटीमीटर पाते हैं तो इस व्यंजक में L का मान रखकर इसका हल किया जा सकता है। इससे हमें तार की लंबाई प्राप्त होगी उन्नीस सेंटीमीटर। इस समझ के साथ आइए।
अब जानते हैं चरों वाले व्यंजक यानी बीजीय व्यंजक कैसे बनाएं। अचर संख्याओं पर योग, व्यवकलन, गुणन एवं विभाजन जैसी संक्रियाएं की जा सकती है। चर बदलती जरूर है, लेकिन होती तो संख्याएं ही है, इसलिए चरों पर भी योग, व्यवकलन, गुणन एवं विभाजन जैसी संक्रियाएं की जा सकती है। इन संक्रियाओं के साथ हम चरों वाले व्यंजक बना सकते हैं। आइए इसे एक उदाहरण से समझें। यहाँ एक बक्सा है जिसमें कुछ खिलौने हैं जिन्हें हम चर x से व्यक्त करेंगे। अगर हम बक्से में से ही दो खिलौने निकाल लें तो बक्से में कितने खिलौने बचेंगे? बक्से में बचेंगे x ऋण दो। यह भी एक चर वाला व्यंजक ही है। इसी तरह अगर इस एक बक्से के साथ उतने ही खिलौने वाले दो बक्से रखे जाएं, तो खिलौनों की संख्या कितनी होगी? यह होगी तीन गुना x यानी तीन एक्स। इसी तरह बक्से से आधे खिलौने निकाल लिए जाएं तो कितने खिलौने शेष रहेंगे? यह होंगे x बटे दो। आशा करते हैं इससे आपको चरों वाले व्यंजकों की यानी बीजीय व्यंजकों की समझ बन गई होगी। अगले वीडियो में हम कुछ उदाहरणों से इसे और अच्छे से जानेंगे। धन्यवाद।